नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फाइनली SSC GD 2022-23 के जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए गुड न्यूज़ है, आपकी जो vacancy है वो बढ़ गई है। लगभग 21,000 vacancy आपकी इंक्रीज हो गई है। अब जो टोटल post है आपकी वो है 45,284। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के पास। अगर इस बार आप सिलेक्शन नहीं ले पाए तो मुझे नहीं लगता इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको दोबारा मिलेगी। और ये जो नोटिस है वो ऑफिशियली नोटिस आपका आ चुका है एसएससी की वेबसाइट पे कि vacancy कितनी है, तो वो मैं आपको कम्प्लीटली नोटिस दिखाऊंगा। उसके अलावा ये भी बताऊंगा कि किस post में कितनी vacancy आपकी इंक्रीज हुई, तो यहाँ पे डिटेल में आपको सारी जानकारी मिलेगी। उसके अलावा अभी ये vacancy और भी इंक्रीज हो सकती है, क्योंकि जब तक कि आपका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता तब तक की vacancy टेंटेटिव होती है और वो vacancy बढ़ सकती है। ठीक है, तो जब अभी जो रिसेंटली जो सिनेरियो है उसमें मैं आपको बताता हूँ कितनी vacancy अभी बढ़ी है और किस post में कितनी vacancy बढ़ी है, उसके बारे में यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप लोग ये देख लीजिए, ये जो नोटिस है वो 25/11/2022 का है। ठीक है, और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे जो टोटल post है आपकी वो कितनी है, 45,284। अगर बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ में 20,765 vacancy है। कैटेगरी वाइज भी आप लोग देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा vacancy आपकी यूआर में ही होती है। ठीक है, तो कैटेगरी वाइज भी आप लोग देख सकते हैं और मतलब टोटल भी देख सकते हैं। सीआईएसएफ की अगर हम बात करें तो 5914 vacancy है। सीआरपीएफ की अगर बात करें तो 11,169 vacancy हो गई है। एसएसएफ की बात करें तो 2167 vacancy है। आईटीबीपी में आपकी 1787 vacancy है। एआर में आपकी 3100 और असम जो राइफल्स है उसमें 3153 है। एसएसएफ में आपकी 154 vacancy है और एनसीबी में आपकी 175 vacancy है। तो टोटल जो vacancy है, टोटल जो ग्रांड टोटल है वो कितना है, 45,284। अब अगर बात करें कि कितनी vacancy बढ़ी है तो आप लोग ये देख पा रहे होंगे कि टोटल जब आपका नोटिफिकेशन आया था तो vacancy आपकी उस समय जो थी वो 24,369 vacancy थी। अब vacancy कितनी है, 45,284, यानी कि टोटल जो vacancy बढ़ी है वो 20,915, यानी कि 21,000 के आसपास आपकी vacancy बढ़ा दी गई है। तो आप लोग खुद सोच के देखिए कि एकदम 21,000 vacancy बढ़ गई और वो भी अभी इस सिनेरियो पे, तो अभी और भी ये vacancy बढ़ सकती है। जैसा कि प्रधानमंत्री ने हमारे वादा किया है कि वो vacancy जो है वो मिशन मोड पे चल रही है और 10 लाख vacancy एक साल में आपकी भरी जाएंगी। तो कहीं ना कहीं उस दिशा में काम हो रहा है, तो आपको हर एक डिपार्टमेंट में अच्छी खासी vacancy देखने को मिलेंगी। तो आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी, जस्ट लगभग vacancy आपकी डबल हो गई है। ठीक है, अब बात करें कि किसमें कितनी vacancy बढ़ गई है, तो आप बीएसएफ की देखो दस हज़ार चार सौ सत्तानवे जो vacancy थी वो बीस हज़ार सात सौ पैंसठ हो गई, तो लगभग आपकी दस हज़ार vacancy यहाँ पे इंक्रीज कर दी गई। अगर यहाँ पे हम सीआईएसएफ की बात करें तो यहाँ पे सौ vacancy थी पहले और अब vacancy कितनी है उनसठ सौ चौदह, यानी कि आपकी अट्ठावन सौ चौदह vacancy बढ़ गई है यहाँ पे। उसके अलावा अगर हम बात करें C R C R P F की अगर बात करें तो यहाँ पे नवासी सौ ग्यारह थी आपकी vacancy, जो कि अब हो गई है आपकी ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर, तो दो हज़ार से ज़्यादा vacancy यहाँ पे आपकी इंक्रीज हो गई है, ठीक है। अगर हम बात करें एस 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 बी की तो बारह सौ चौरासी पहले vacancy थी, अब vacancy एसएसबी में कितनी है आपकी इक्कीस सौ सड़सठ vacancy, तो यहाँ पर भी आपकी vacancy बढ़ा दी गई है, नौ सौ के आसपास vacancy यहाँ पर भी बढ़ी है, ठीक है। तो सभी में vacancy आपकी बढ़ी है और टोटल जो vacancy बढ़ी है वो कितनी है बीस हज़ार नौ सौ पंद्रह। तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है। अब अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करिए क्योंकि एग्ज़ाम की जो डेट है वो भी आपकी आ चुकी है, बहुत कम टाइम आपके पास है। इतना मैं ज़रूर आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो जो लोग भीड़ चाल में चल रहे हैं उस तरीके से चलने पे आपका एग्ज़ाम कभी भी क्वालिफाई नहीं होगा। अगर कि आपको जैसे कोई भी रेस है, अगर मान लेते हैं 300 मीटर की आपको रेस पार करनी है तो आप 300 मीटर या 250 मीटर नहीं दौड़ेंगे, आप 500 मीटर की अगर प्रैक्टिस करते हैं तो 300 मीटर आराम से दौड़ जाएंगे। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि जो एवरेज से ऊपर स्टडी होनी चाहिए वो आप पढ़िए, चाहे वो मैथ्स की हो, चाहे वो रीजनिंग की हो, चाहे वो आपकी इंग्लिश की हो या हिंदी की हो या जीएस की हो। जो मेन आपके सब्जेक्ट हैं वो है मैथ्स, उसके अलावा रीजनिंग और आपका मैथ्स और रीजनिंग, ये आपका स्कोर बूस्ट करेगा, ठीक है। उसके अलावा जीके जीएस को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक एग्जाम है, ठीक है। उसके अलावा हिंदी आपका स्कोरिंग है, हिंदी में भी आप पूरे में पूरे मार्क्स ले आ सकते हैं। तो तीन जो सब्जेक्ट हैं इसमें आप पूरे में पूरा स्कोर कर सकते हैं। जीके जीएस में अगर आप मेहनत करेंगे तो इसमें भी बेहतर कर सकते हैं। कहने का मेरा मतलब ये है कि एवरेज से ऊपर आप स्टडी करिए और बेसिक को बिना कवर किए आप किसी भी चीज़ को कवर नहीं कर सकते, किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर सकते। तो सबसे पहले अपने जो बेसिक रूल्स हैं, चाहे वो मैथ्स के हो चाहे वो रीजनिंग के हों, इनको आप बहुत अच्छा करिए। फिर उसके बाद प्रैक्टिस करिए ज़्यादा से ज़्यादा। पहले आपका जो टारगेट होना चाहिए वो जीडी के सारे क्वेश्चन आपका डालिए, उसके अलावा फिर एसएससी के जो भी एग्जाम हुए हैं, चाहे वो जैसे अगर मैथ्स पढ़ रहे हो तो मैथ्स के वो सारे क्वेश्चन कर लो जो एसएससी ने पूछे, चाहे वो सीजीएल में, सीएचएसएल में, एमटीएस में, वो सारे आपको करने हैं, ठीक है। उसके अलावा ऐसे आप हिंदी में करो, ऐसे आप रीजनिंग में करो, ऐसे जीके जीएस में करो। अगर आप इतना भी कर लेते हो तभी आप बहुत बेहतर करके आओगे एग्जाम में। तो उम्मीद करता हूँ कि इन्फॉर्मेशन से आप काफ़ी खुश हुए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।